नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SAHITya Jyoti में। आज की इस वीडियो में हम लोग रामवृक्ष बेनीपुरी जी द्वारा रचित सुभान खाँ नामक पाठ को पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम लोग सुभान खाँ पाठ के सारांश एवं इसी पाठ से संबंधित बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे तथा इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इसी पाठ से संबंधित लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न एवं इस पाठ से संबंधित जो व्याकरण संबंधी प्रश्न है अर्थात भाषा बोध को देखेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम पाठ के सारांश को देखें। तो सुभान खाँ रामवृक्ष बेनीपुरी जी द्वारा रचित एक प्रसिद्ध रचना है, जिसमें उन्होंने मुख्य रूप से हिंदू मुस्लिम एकता एवं सांप्रदायिक सौहार्द यानी कि हिंदू मुस्लिम तथा जो अलग-अलग मजहब यानी कि धर्म के लोग हैं उनमें आपसी एकता को दिखलाया गया है। विशेष रूप से हिंदू मुस्लिम एकता को दर्शाया गया है। यह रचना मुख्य रूप से एक चरित्र प्रधान रचना है, जिसमें जो प्रमुख चरित्र हैं वो है सुभान खाँ। सुभान खाँ का जो चरित्र है वो एक आदर्श मानवीय चरित्र है, जिसके भीतर आप देख सकते हैं प्रेम, सबके प्रति सुभान खाँ के मन में प्रेम है, सभी धर्मों के प्रति उदार भावना है और श्रम यानी कि मेहनत के प्रति गहरी आस्था है। इसके अलावा उनके हृदय में मानव मात्र के प्रति दया जैसी आदर्श विचारधारा हमें देखने को मिलती है। और रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने सुभान खाँ के चरित्र को केंद्र में रखकर ही इस कहानी को पूरी तरीके से गढ़ा है, इसको, इसका जो ताना बाना है उसे बुना है। तो सुभान खाँ का चरित्र कैसा है, सुभान खाँ कैसे व्यक्ति है? वास्तव में सुभान खाँ एक धार्मिक विचारों वाले व्यक्ति हैं, जिनका अपने धर्म के प्रति अटूट श्रद्धा है। सुभान खाँ के मन में अपने धर्म यानी कि इस्लाम के प्रति अटूट श्रद्धा है। वे अपने धर्म से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि वे दूसरे धर्मों का अनादर करते हैं या दूसरे धर्मों के प्रति उनके मन में कोई घृणा की भावना है या कोई संकीर्ण भावना है, बल्कि वे दूसरे धर्मों के प्रति भी अत्यधिक उदार की भावना रखते हैं, उदारवादी दृष्टिकोण रखते हैं। वे नियम से अपने धर्म के सभी कर्मकांडों को करते हैं, सभी नियमों को मानते हैं। पेशे से या वे एक राजमिस्त्री हैं, राजमिस्त्री का काम करते हैं और जितना उनके हृदय में अपने धर्म के प्रति आस्था है उतना ही लगाव उन्हें अपने काम के प्रति भी है। उनके मन में अपने काम के प्रति भी आस्था है। यदि हम लेखक के शब्दों में कहें, लेखक हमें बताते हैं कि सुभान खाँ किस प्रकार कहते हैं। सुभान खाँ कहते हैं कि काम और अल्लाह ये दोनों चीजें संसार की सबसे प्यारी चीजें हैं। सुभान खाँ ये मानते हैं कि अल्लाह यानी कि ईश्वर और काम, जो उनका राजमिस्त्री का काम है, वो दोनों ही सबसे प्यारी चीजें हैं। उन दोनों को वे बहुत ज्यादा महत्व देते हैं।
इसके बाद लेखक बताते हैं कि लेखक का धर्म और सुभान खाँ का धर्म जो है वो अलग-अलग है। लेखक जो है वो धर्म से हिंदू है और सुभान खाँ धर्म से इस्लाम है, मुस्लिम है, लेकिन दोनों में बहुत ही प्रेम है। इसी संदर्भ में जो लेखक हैं वो बताते हैं कि लेखक अपने बचपन की स्मृतियों को बताते हैं और सुभान खाँ को याद करते हैं। और जब लेखक सुभान खाँ से धर्म संबंधी अटपटे प्रश्न पूछते हैं तब सुभान खाँ जो है वो बड़ी ही सहजता के साथ उन सभी प्रश्नों का जवाब देते हैं। सामान्य तौर पर लोग क्या हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, लेकिन सुभान खाँ गुस्सा नहीं होते हैं, बल्कि उनके जो अटपटे सवाल हैं, अजीबोगरीब सवाल हैं, उनके जवाब वे बड़ी ही सहजता से देते हैं। सुभान खाँ की जो इच्छा है वो है कि वे मक्का जाकर इस्लाम धर्म के सबसे बड़े जो तीर्थ स्थल है मक्का, उसका दर्शन कर सके, लेकिन अपनी गरीबी के कारण वे वहां जा नहीं पाते हैं। हालांकि इसके लिए जो लेखक हैं वे कहते हैं कि सुभान खाँ उनके मामा से कर्ज ले ले, लेकिन जो सुभान खाँ हैं वो बताते हैं कि कर्ज लेना अच्छी बात नहीं है और कर्ज लेकर तीर्थ की यात्रा करना वे स्वीकार नहीं करते हैं। कहते हैं कि यदि कर्ज लेकर मक्का जाया जाए या हज किया जाए तो इससे सवाब यानी कि पुण्य की प्राप्ति नहीं होती है। फिर जो लेखक होते हैं वो सुभान खाँ से मक्का से छुहारे लाने की फरमाइश करते हैं, कहते हैं कि आप मेरे लिए क्या सौगात लेकर आइएगा, तो कहते हैं कि मेरे लिए वहां से छुहारे ले आइएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लेखक और सुभान खाँ के बीच बहुत ही गहरा प्रेम भाव है और दोनों के बीच धर्म को लेकर कोई भी मनमुटाव नहीं है। और लेखक उस समय बचपन की बातें बता रहा है, लेखक उस समय छोटा है, तो बताते हैं कि किस प्रकार सुभान खाँ जो है वो लेखक को अपने कंधे पर बैठाकर घुमाया करते थे। दोनों अलग-अलग धर्म के हैं, फिर भी दोनों में गहरा लगाव है। यही कारण है कि लेखक के घर वालों ने उनके जन्म के लिए हुसैन साहब से मन्नत मांगी थी। यानी कि जब लेखक का जन्म होने वाला था तो लेखक के घर वालों ने हुसैन साहब से मन्नत मांगी थी और मन्नत पूरा होने पर प्रत्येक वर्ष मुहर्रम के दिन तजिए के ईद इर्द गिर्द इर्द गिर्द मुस्लिम बच्चों की तरह लेखक भी जो है उपक्रम करते हैं। जिस तरह मुहर्रम में, माफ कीजिएगा, जिस तरीके से मुहर्रम के समय तजिए के दिन मुस्लिम बच्चे या मुस्लिम लोग कार्य करते हैं, उसी तरीके से जो लेखक है वो भी उस दिन कार्य करते हैं, घूमते हैं। जिस तरीके से दूसरे बच्चे कार्य करते हैं उस तरीके से वे भी कार्य करते हैं। इसके अलावा लेखक के घर वाले ईद बकरीद में और सुभान खाँ होली एवं दिवाली में दोनों परिवार एक दूसरे के घर आते जाते हैं।
यानी कि जब ईद बकरीद होता है तो लेखक के घर वाले सुभान खाँ के यहाँ, और जब होली दिवाली होती है तो सुभान खाँ लेखक के घर आते जाते हैं। यानी कि दोनों ही परिवारों में आपसी प्रेम बहुत गहरा है, आपस में भी एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, एक साथ खान पान होता है और सांप्रदायिक सौहार्द और प्रेम बांटते हैं। यहाँ धर्म गौण हो जाता है और मानव का मानव के प्रति जो प्रेम है वो सबसे ऊपर हो जाता है। रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने इस रचना के मुख्य केंद्र में मानवीय प्रेम को रखा है, धर्म को नहीं। और जब लेखक के घर वाले सुभान खाँ के घर जाते हैं और सुभान खाँ के घर, सुभान खाँ जो है वो लेखक के घर जाते हैं, तो यहाँ पर जो है मानवीय प्रेम सबसे ऊपर हो जाता है, धर्म का कोई विशेष महत्व नहीं रहता है। यह प्रेम ही था कि वर्षों के बाद जब सुभान खाँ की आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाती है, संभल जाती है और वो हज की तीर्थ यात्रा करने के लिए मक्का जा पाते हैं, तो जब लौट कर आते हैं सुभान खाँ तो लेखक के लिए छुहारे लाना नहीं भूलते हैं। और उन लेख सुभान खाँ की ये जो आत्मीयता है, ये जो प्रेम है, इसे देखकर लेखक की आंखों में आंसू आ जाता है। हज से लौटने के बाद उनका ज्यादा समय, जो सुभान खाँ है उनका ज्यादा समय अल्लाह को समर्पित रहता है। अब वो अपने अल्लाह के साथ, ईश्वर के साथ ही, उनकी बंदगी में ही ज्यादा समय गुजारा करते थे। हालांकि आर्थिक स्थिति मजबूत होने के बाद, यानी पैसे रुपए से मजबूत होने के बाद भी सुभान खाँ के स्वभाव में परिवर्तन नहीं होता है, बल्कि वो पहले जैसे ही रहते हैं। अपनी ढलती आयु के बावजूद भी, यानी जैसे जैसे सुभान खाँ बूढ़े हो जाते हैं के बाद भी उनकी जो इच्छा रहती है मस्जिद बनाने की, उसका वो उसको वो पूरा करते हैं, मस्जिद का निर्माण करते हैं। सुभान खाँ की ये बहुत बड़ी इच्छा थी कि वो एक मस्जिद का निर्माण करे, क्योंकि वो पहले गरीब थे इसलिए वो मस्जिद का निर्माण नहीं कर पा रहे थे, परंतु जब उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती है वे मस्जिद का निर्माण भी करते हैं और हज की यात्रा भी कर पाते हैं। और उन्होंने अपनी सारी कारीगरी, सारी मेहनत जो है उस मस्जिद के निर्माण करने में लगाया था। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब मस्जिद का उद्घाटन होता है तो उस समय ये सभी धर्मों के लोगों को बुलाकर भव्य आयोजन करते हैं और सभी धर्मों के लोगों के साथ प्रेम के साथ रहते हैं। और यहाँ पर इस घटना के माध्यम से है जो हमारे लेखक है रामवृक्ष बेनीपुरी जी, उन्होंने मानवीय एकता की भावना को पुष्ट किया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि सुभान खाँ चरित्र के माध्यम से लेखक ने किस तरीके से धार्मिक एकता की भावना को बल दिया है, मानवीय एकता को भावना को बल दिया है और धर्म की जो कमियां है उसको दूर करने का प्रयास किया है, उसको गौण बना दिया है। आइए इस पाठ से संबंधित अब हम कुछ बहुविकल्पी प्रश्न को देखते हैं।
तो यहाँ पर देखिए हमारा पहला प्रश्न आ चुका है, सही विकल्पों को चुनकर सही का निशान लगाएं। तो इसमें पहला प्रश्न है कि लेखक सुभान दादा से कौन सी सौगात, सौगात का अर्थ होता है उपहार, ठीक है, कौन सी उपहार लाने के लिए कहता है। तो देखिए इसमें चार विकल्प दिया हुआ है, पहला है बादाम, दूसरा है खजूर, तीसरा है छुहारे और चौथा है मटर। जैसा कि मैंने इस पाठ को पढ़ाते हुए बताया है कि जो लेखक होता है वो सुभान खाँ से कहता है कि जब आप मक्का जाए, हज की यात्रा पर जाए, तो वहां से मेरे लिए छुहारे ले आइएगा। तो यहाँ पर सुभान दादा कौन सा सौगात लेकर आते हैं? छुहारे। तो इसका सही उत्तर है ग। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखिए, जियारत का क्या अर्थ है? तो जियारत शब्द का अर्थ होता है तीर्थ यात्रा करना। तीसरा प्रश्न देखिए, किस दिन लेखक को बचपन में मुसलमान बच्चों की तरह कूदना पड़ता था? यानी कि जिस तरह मुस्लिम बच्चे कार्य करते थे ठीक उसी तरह का कार्य करना पड़ता था। तो इसका विकल्प देखिए, पहला है ईद, दूसरा है बकरीद, तीसरा है मुहर्रम और चौथा है शब बारात। तो हम लोगों ने पढ़ा ना कि लेखक के जन्म के समय हुसैन साहब से मन्नत मांगी गई थी, इसलिए जब तक लेखक छोटा था तब तक वो भी मुहर्रम के दिन अन्य बच्चों की तरह उपक्रम करता था। इसका सही उत्तर है ग, मुहर्रम। आइए चौथे प्रश्न को देखते हैं, सुभान दादा का क्या अरमान था, यानी कि क्या इच्छा थी? तो देखिए इसका चार विकल्प क्या है, पहला है वृद्धा आश्रम बनाने का, दूसरा बाल सुधार गृह बनाने का, तीसरा अस्पताल बनाने का और चौथा मस्जिद बनाने का। तो इसका सही उत्तर है घ, मस्जिद बनाने का। सुभान दादा का अरमान मस्जिद बनाने का था। तो इस पहली वीडियो में हम लोगों ने सुभान खाँ पाठ के सारांश को देखा और इसी पाठ से संबंधित जो बहुविकल्पी प्रश्न था उसे देखा। अब इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित जो बोधमूलक प्रश्न है, लघुत्तरीय प्रश्न है और जो व्याकरण संबंधी प्रश्न है उसे देखेंगे। तब तक आप सभी से अलविदा। आगे वाली वीडियो में हम लोग जल्द मिलते हैं। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो और आपके लिए उपयोगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।